क्या आप जानते हैं कि श्रीमद् देवी भागवत पुराण के अनुसार Kalyug Ka Ant कैसे बताया गया है? चलिए मैं आपको बताता हूं। Radio City पर मेरा नाम है अखिल और मैं आपको इसी तरह की पौराणिक कहानियां सुनाता हूं। आज की ये कहानी श्रीमद् देवी भागवत पुराण के नवम स्कंध में आपको पढ़ने को मिलेगी। मैं आपको एक कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूं। देवी भागवतम की जो कहानियां हैं वो सारस्वत कल्प से ली गई हैं और जो श्रीमद् भागवत की कथा है, जो श्री कृष्ण जी से जुड़ी हुई कथाएं हैं, वो पद्म कल्प की हैं। और जो करंटली जो कल्प चल रहा है उसका नाम है श्वेत वराह कल्प। एक कल्प ब्रह्मा जी का एक दिन होता है, ठीक है। तो अगर आप इसके बारे में और डिटेल में जानना चाहें तो मैं एक अलग से इसके ऊपर प्रॉपर वीडियो लेकर आऊंगा। फिलहाल मैं आपको श्रीमद् देवी भागवत की ये कहानी सुनाना चाहता हूं जिसमें सरस्वती जी ने गंगा और लक्ष्मी जी को श्राप दिया था। तो कथा कुछ इस प्रकार से है कि नारद जी जो है वो नारायण जी से पूछते हैं कि जो भगवती सरस्वती हैं उन्होंने क्यों गंगा जी को श्राप दिया, जिसकी वजह से गंगा जी नदी के रूप में धरती पर आई, और फिर क्यों उन्होंने लक्ष्मी जी को श्राप दिया, ये आप मुझे कथा सुनाइए। जिसके बाद श्री नारायण बोलते हैं, हे नारद, मैं ये प्राचीन कथा कह रहा हूं जिसके सुनने मात्र से मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है। आप इसे सुनिए। लक्ष्मी, सरस्वती और गंगा ये तीनों ही विष्णु की भार्याएं हैं। भार्याएं यानी कि पत्नी। फिर से बताता हूं, लोगों में कंफ्यूजन ना रहे, ये सारस्वत कल्प की कहानी है, ये एक अलग कल्प की कहानी है। वरना कुछ लोग ये कहेंगे कि अरे विष्णु जी की पत्नी तो श्रीदेवी और भूदेवी हैं, यहाँ सरस्वती और गंगा कहाँ से आ गई हैं। तो ये एक अलग कल्प की कहानी है, ठीक है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। तो लक्ष्मी, सरस्वती और गंगा ये तीनों ही विष्णु की भार्याएं हैं। ये बड़े प्रेम से सर्वदा एक साथ भगवान विष्णु के समीप विराजमान रहती हैं। एक बार गंगा मुस्कुराते हुए कटाक्ष पूर्वक भगवान विष्णु का मुख निहार रही थी, तब भगवान विष्णु ने भी उनकी ओर देखा और मुस्कुराने लगे। ये देखकर लक्ष्मी ने तो सहन कर लिया, किंतु सरस्वती ये नहीं सहन कर पाई। सरस्वती ने बड़े ही गुस्से में होकर कहा कि एक धर्मनिष्ठ, श्रेष्ठ और उत्तम पति की बुद्धि अपनी सभी पत्नियों में एक समान होनी चाहिए, किंतु दुष्ट पति की बुद्धि इसके विपरीत होती है। हे गदाधर, मुझे ज्ञात हो गया है कि आप गंगा पर अधिक प्रेम करते हैं और लक्ष्मी पर भी उसी के समान प्रेम करते हैं, इसीलिए गंगा के इस विपरीत व्यवहार पर भी लक्ष्मी कुछ नहीं कह रही, क्योंकि लक्ष्मी ने देखा जरूर लेकिन लक्ष्मी ने कुछ कहा नहीं। सरस्वती गुस्सा हो गई। अब यहां पर मुझ अभागिन के रहने का क्या फायदा, क्योंकि जो स्त्री अपने पति के प्रेम से वंचित रहती है उसका जीवन व्यर्थ है। अच्छा, सरस्वती की ये बातें विष्णु जी ने सुनी और उन्हें समझ में आया कि सरस्वती बहुत गुस्से में है, तो उन्होंने मन ही मन कुछ सोचा और फिर वो वहां से चल दिए। अब लोग कहेंगे कि विष्णु जी क्यों चल दिए, भाई विष्णु जी हैं, रोक सकते थे, पालनहार हैं। तो मैं आपको यह बताना चाहूंगा, कुछ लीलाएं होती हैं, व्यक्ति जो भगवान होते हैं वो लीलाएं करते हैं। अब गंगा जी को धरती पर आना था, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। लक्ष्मी जी भी धरती पर आती हैं, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, लेकिन वो आने का एक पृष्ठभूमि बनती है, कारण बनता है, एक पीछे की कहानी बनती है। तो वो कहानी बनाने के लिए कई बार लीलाएं की जाती हैं। तो विष्णु जी ने कुछ सोचा और वो वहां से चल दिए।
भगवान नारायण के चले जाने के बाद सरस्वती ने फिर से गुस्से में गंगा के ऊपर भला बुरा कहना शुरू किया। उन्होंने कहा कि हे निर्लजे, तुम अपने पति पर इतना गर्व क्यों करती हो? कहीं तुम ऐसा तो नहीं दिखाना चाहती कि मेरे ऊपर पति का ज्यादा प्रेम है? अगर ऐसा है तो मैं तुम्हारा अभिमान चूर्ण कर दूंगी, मतलब कि मैं उनका घमंड तोड़ दूंगी। इसके बाद कहकर वो गंगा जी की तरफ आने लगी, कितना हाथापाई करने के लिए अग्रेसिव होकर आगे आने लगी। तब लक्ष्मी जी ने दोनों के बीच में आकर सरस्वती को ऐसा करने से रोका। इससे महान बलवती और सतीत्वमयी सरस्वती ने उन लक्ष्मी को भी श्राप दिया कि तुम नदी और वृक्ष के रूप वाली हो जाओगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। देखिए, इसीलिए कहा जाता है कि जब दो लोग लड़ रहे हों तो बीच में नहीं आना चाहिए। यहाँ पर भी लक्ष्मी जी ने एक अच्छे काम से कि भाई लड़ाई ना हो और बहुत शांत मन से बीच में आने की कोशिश की, लेकिन बिना बात के इनको भी श्राप मिल गया। लेकिन इसकी एक अच्छी बात भी हुई जो विष्णु जी ने आगे कही है, मैं आपको सुनाता हूं पूरी कहानी में। सरस्वती जी श्राप देती हैं। श्राप देने के बाद लक्ष्मी से कहती हैं कि गंगा का विपरीत आचरण देखकर भी तुमने कुछ नहीं कहा, क्योंकि तुम सभा में एक वृक्ष की भांति खड़ी थी, इसीलिए तुम वृक्ष होगी। गंगा जी यहां बड़े गुस्से में थी कि सरस्वती जी ने लक्ष्मी जी को श्राप दे दिया है। तो गंगा जी अब सरस्वती जी को श्राप देकर कहती हैं कि तुम्हें भी नदी रूप में नीचे मृत्यु लोक में जाना पड़ेगा और जहां पापी लोग निवास करते हैं वहां उनके पापों को ग्रहण करना पड़ेगा। गंगा की यह बात सुनकर सरस्वती ने भी उन्हें श्राप दिया और कहा कि तुमको भी धरातल पर जाना पड़ेगा और वहां पापियों के पाप को अंगीकार करना पड़ेगा, यानी कि एक तरीके से ग्रहण करना होगा। जब ये सब चल ही रहा था तब जो श्री हरि विष्णु होते हैं वो अपने चतुर्भुज स्वरूप में आते हैं चार पार्षदों के साथ, और वो सरस्वती का हाथ पकड़कर उन्हें अपने गले से लगाते हैं और इसके बाद वो तीनों पत्नियों को खड़ा करके कहते हैं। सबसे पहले लक्ष्मी से कहते हैं कि हे लक्ष्मी, तुम अपने अंश से पृथ्वी पर राजा धर्मध्वज के घर पर जाओगी, एक अयोनिज के रूप में उनकी कन्या होकर प्रकट होगी। वहीं पर आप दुर्भाग्य से एक वृक्ष बन जाओगी और मेरे ही अंश से उत्पन्न शंखचूड़ नामक असुर की भार्या होगी और फिर पुनः मेरी पत्नी बनोगी। यहां पर तुलसी की बात की जा रही है कि लक्ष्मी जो है वो तुलसी स्वरूप में धरती पर कैसे आती हैं, ये एक पृष्ठभूमि, एक बैक स्टोरी यहां पर बनाई गई। इसके बाद उन्होंने कहा कि गंगा भी धरती पर जाएंगी और एक समय तक, एक निश्चित अवधि तक ही वो पृथ्वी पर रहेंगी। जब जब हम लोग ये कहते हैं कि देवी धरती पर आई है, इसका मतलब देवी स्वयं नहीं आई है, एक अंश से आई है, उनकी शक्ति का एक अंश आया है, ऐसा मानकर चलिए। फिर जैसे लक्ष्मी से कहा, गंगा जी से भी कहा कि सरस्वती के श्राप के कारण आप पापियों के पाप को भस्म करने के लिए विश्व पावनी नदी बनकर भारतवर्ष में जाओगी। और सरस्वती से भी यही कहते हैं कि तुमने गंगा का जो श्राप है वो स्वीकार किया है, इसलिए तुम भी अपनी समस्त कलाओं के साथ पहुंचोगी भारतवर्ष में। अच्छा, यहाँ पर विष्णु जी एक चीज़ और करते हैं, क्योंकि यहाँ उनकी तीन पत्नियां हैं, सरस्वती, गंगा और लक्ष्मी, तो वो सरस्वती को ब्रह्मा जी के यहाँ भेज देते हैं क्योंकि वो गुस्सा करने वाली होती है। सबसे पहले कलह, कलह की शुरुआत जो थी वो उन्होंने की होती है।
तो वो सरस्वती को भेज देते हैं कि भाई एक घर में इतनी स्त्रियां नहीं होनी चाहिए, खास तौर पर तब जब कलह की स्थिति बनी रहे। तो उन्होंने वहां भेज दिया सरस्वती जी को, गंगा जी को भेज दिया शिव जी के यहाँ पर, और लक्ष्मी को अपने साथ रखा। जो मैंने पहले कहा था कि लक्ष्मी हमेशा वहां रहती हैं जहां धैर्य रहे, गुस्सा ना हो। तो विष्णु जी को लक्ष्मी जी की ये बात बहुत अच्छी लगी कि आपने पहली चीज गुस्सा नहीं किया, दूसरी चीज धैर्य से काम लिया, श्राप किसी को नहीं दिया और जो श्राप मिला उसे भी स्वीकार कर लिया, इसीलिए आप सर्वोत्तम पत्नी हैं, एक ऐसी पत्नी जो हर पति पाना चाहता है, इसीलिए मैं आपका वरण करता हूं। और यहां से वो जो आप कहने को कह सकते हैं कि औपचारिक रूप से या ऑफिशियली वो उनकी पत्नी कहलाई। ये सारी चीजें हो गई, तीनों को तीन अलग-अलग जगह के लिए बोल दिया। सरस्वती जी को बोल दिया ब्रह्मा जी के यहाँ, गंगा जी को बोल दिया शिव जी के यहाँ, और लक्ष्मी वैकुंठ में निवास करेंगे। तब लक्ष्मी जी पूछती हैं कि हमें जाना तो पड़ेगा, लेकिन कब तक के लिए जाना पड़ेगा? मतलब Kalyug में हम जाएंगे और फिर आगे कैसा रहेगा, Kalyug का अंत कैसे होगा प्रभु, ये हमें बताइए। तब भगवान विष्णु Kalyug के अंत के बारे में अपनी रानियों को बता रहे होते हैं और वो आप ध्यान से सुनिए। ये Kalyug के अंत के बारे में आपको लगभग सभी पुराणों में मिलेगा, श्रीमद् भागवत में मिलेगा, आई गेस गरुड़ पुराण में भी है, लेकिन जो श्रीमद् देवी भागवत में लिखा है वो मैं आपको बताता हूं कि Kalyug का अंत आखिर कैसे होगा। तो श्री नारायण कहते हैं कि देखिए, Kalyug के अंत के समय में क्या होगा कि काशी और वृंदावन को छोड़कर सभी जो तीर्थ स्थल हैं वो वैकुंठ लौट जाएंगे। गंगा चली जाएंगी, सरस्वती तो अभी भी नहीं है अगर आप देखें तो, गंगा भी पृथ्वी पर से गायब हो जाएंगी, यमुना गायब हो जाएंगी, काशी और वृंदावन को छोड़कर सारे तीर्थ गायब हो जाएंगे। शालिग्राम, शिव शक्ति और जगन्नाथ जी कली के दस हजार वर्ष व्यतीत हो जाने पर भारतवर्ष को छोड़कर अपने स्थान पर चले जाएंगे। उन सभी के साथ साधु, पुराण, शंख, श्राद्ध, तर्पण और वेदों में बताए गए कर्म भी भारतवर्ष से चले जाएंगे। मतलब ये चीज लोग करना छोड़ देंगे। अभी आपको शंख दिखता है, शंख बजा सकते हैं, सुन सकते हैं, लेकिन Kalyug के दस हजार वर्ष बीत जाने के बाद ये सब लुप्त हो जाएंगे। वेदांग, कीर्तन, शास्त्र ये सभी चले जाएंगे। सत्य, धर्म, संत, समस्त वेद, ग्राम देवता, व्रत, तप और उपवास आदि भी चले जाएंगे। इसको आप ऐसे मानिए कि लोग या तो मानेंगे नहीं या करना छोड़ देंगे। जैसे आज के समय में भी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो व्रत करते ही नहीं है, उनका अलग-अलग कारण रहता है। तो वो आप कह सकते हैं कि Kalyug का एक प्रभाव है जो धीरे-धीरे आ रहा है। इसके अलावा विष्णु जी कहते हैं कि सर्वत्र बिना तुलसी के ही लोग पूजा करने लगेंगे। फिर महान अहंकारी, चोर और हिंसक प्रकार के लोग रहेंगे। यहाँ पर जाति भेद समाप्त हो जाएगा, सभी पुरुष स्त्रियों के वश में हो जाएंगे। घर में व्याभिचारिणी स्त्रियों का बाहुल्य होगा और वे अपने पतियों को डांटना और दुर्वचन कहते हुए उनको पीड़ित करना शुरू करेंगी। जो लोग सुन रहे होंगे उनको भी लग रहा होगा कि हाँ, काफी हद तक अभी भी वैसी चीजें हैं। गृहिणी घर की मालकिन बन जाएगी और गृह स्वामी नौकरों जैसा बन जाएगा। घर की बहू अपने सास ससुर से दाई नौकर जैसा व्यवहार करेगी। एक साथ विद्या अध्ययन करने वाले लोग भी आपस में बात नहीं करेंगे, यानी कि प्रतिस्पर्धा इतनी ज्यादा होगी, कंपटीशन इतना ज्यादा होगा कि एक ही चीज पढ़ रहे हैं, एक ही विषय पढ़ रहे हैं, लेकिन आपस में बात नहीं करेंगे क्योंकि मुझे ज्यादा नंबर चाहिए या उसको ज्यादा नंबर ना मिल जाए, इस, इस वजह से लोग अपने ही बंधु बांधवों से अपरिचित जैसे व्यवहार करेंगे। इसके साथ साथ गायों में दूध देने की क्षमता कम हो जाएगी, दूध में घी का अंश समाप्त हो जाएगा, यानी कि घी बनना ही बंद हो जाएगा। Kalyug में सभी जगह स्त्री और पुरुष बौने होंगे, अलग अलग व्याधियों से युक्त होंगे, अल्पायु होंगे और यौवनहीन हो जाएंगे। सोलह वर्ष की आयु में सर के बाल पक जाएंगे, बीस वर्ष की आयु में वृद्ध हो जाएंगे, आठ वर्ष की युवतियां गर्भ धारण करने लगेंगी और प्रत्येक वर्ष संतान उत्पन्न करके वो सोलह वर्ष की आयु में वृद्ध हो जाएंगी। यहां पर संतान को लेकर एक बात और कही है कि ज्यादातर स्त्रियां जो हैं वो संतानहीन हो जाएंगी, ऐसा है। बहुत कम स्त्रियां होंगी जो संतान उत्पन्न कर सके, बाकी संतानहीन हो जाएंगी। फिर उसके बाद आया जो हर पुराण में लिखा हुआ है कि विष्णु यश शर्मा नाम के ब्राह्मण के यहाँ भगवान कल्कि अवतरित होंगे, श्री नारायण की कला के अंश से उत्पन्न होंगे। वो अपने विशाल अश्व पर आरूढ़ होकर विशाल तलवार से तीन रातों में ही समस्त पृथ्वी पर से पापियों को आ, मिटा देंगे, उनका नाश कर देंगे। और ये करने के बाद एक बार फिर से अराजकता होगी पृथ्वी पर। ध्यान से सुनिएगा कि इसके बाद क्या होगा। चोर और लुटेरे रहेंगे पृथ्वी पर। फिर क्या होगा, छह दिनों तक लगातार बारिश होगी, पृथ्वी जल में डूब जाएगी। उसके बाद एक साथ बारह सूर्य उगेंगे और अपने प्रचंड तेज से संपूर्ण पृथ्वी को सुखा देंगे, जिसके बाद Kalyug की समाप्ति और सतयुग का प्रारंभ होगा। तो ये है देवी भागवत पुराण की एक कथा जो नवम स्कंद में आप पढ़ेंगे, जिसमें भगवान विष्णु, उनकी तीन पत्नियों और Kalyug के अंत के बारे में बताया गया है। अगर आपके मन में इस कहानी से जुड़ा कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उसके ऊपर भी वीडियो लेकर आऊँगा। फिलहाल वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही और वीडियो लेकर आने वाले हैं।